प्रदान जी ने पताया है कि उन्होंने अपनी ग्राम पंचात में काफी विकास किया है रोडू को बनबाने का प्रयास कर रहे हैं नाली का प्रयास कर रहे हैं इसी को सर्वे करने हम लोग आएं क्या प्रदान जी जो कह रहे हैं वो सत्य है या नहीं है आईये यहां के कुछ लोगों से बात करते हैं पूस्ते हैं जो यह रोड का निर्मान चल रहा है कि यह प्रदान जी के कारिकाल में चल रहा है या पहले से था या कितने परतें प्रदान जी सच बोल रहे हैं इदर आज जिरी किसंदी बताईए, यह जो रास्ता है जा हम लोग खड़े हैं, कितने साल से यह है? यह लोग है कि इक आता है लोग तो थे सिंगर रस्ता को पाणी भरो, को शाय करें लेकं पचेल बढ़े अभी आप देख सकते हैं, कहीं पाणी नहीं भरा है utho पर फीटिति साल एल Twin पत्रवा था इस पड्चेति साल सब पानी बरा हुआ था यह Weumm P Chridhani जी ने करवा यह संव आठे जी इस लुरिएंगा जे जू के लेग्म कारे करएं प्रदान की ई करवा यह खराया च्तुंदा रौंग ग। जी पर्दीव जी चलिया आने बाले ताम चले में इसे नहीं तरफ आतना दुप या नहीं करेंगे ए वह तो साल पत्क किया नहीं तरफ आई कर वह बहूं जब परनी थे उटियों किसी ने करें तो कोई सुगार यह पिर्दान जी ने किया है तो बता रहे हैं लोग यह समस्या है यह इसका निधान किसने किया है अ पर दीप दान जी ने इससे पहले की कंडिशन क्या थी निकला नहीं जाता था तो कैसी कैसी समस्या को और आज हमारे साथ बात करने के लिए उपस्तिते उपना नभन निवाचत प्रदान जी आई इन से जानने का प्रयास करते हैं कि ग्राम पंचाद की जनता ने काफी अच्छा जनार्दन दिया तो आने वाले अपने 5 साल में किस तरीके से कारे करेंगे और किस तरीके से ग्राम पंचाद की जनता का विकास करेंगे आईए बात करते हैं प्रदान जी से प्याना में सर आपका प्रदीब कुमार मात जी ये बताई सर आपको ग्राम पंचाद की जनता ने बहुत ही भारी मतो से विजय किया है तो ग्राम पंचात की जंता का आने वाले टाइम में कैसे विकास करेंगे और कैसे धन्यवाद देना चाहेंगे पूरी जंता का सबसे पहले तुम्हें धन्यवाद करना चाहूंगा कि जो नहोंने उन्हें हमको भारी मतों से विजय बनाया और मेरे पर विश् जो ज्यादा तरत दवे कोछ ले आपनी बात नहीं कह सकते हैं, आज हर आदमी विक्त मेरे से जगह-जगह मिलके, रास्ते में खड़े करके भी अपनी बात कह लेता है, वो कोई भी समस्य आती है, वो हमको बता देता है. सर अभी हाले में कोरोना काल चल रहा है, दो साल से चला रहा है, तो आपने अपनी ग्राम पंचायत की जनता को कैसे बचाया कोरोना से, कुछ लोग रोजगार भी हो गए, तो उनको कैसे रोजगार दिला पाया आपने? कोरोना काल में सबसे ज़्यादा वैक्शीन का जो आया, तो मेरी प्डारी पंचायत पूरे जिले में नमबर एक पह थी, सबसे पहले मैंने 125 लोगों को वैक्शीनेशन कराया, जब अन जगह कोई वैक्शीनेशन नहीं होता, और पूरे गाउं को इस तरह मोडिफाइट किया, कि नहीं इससे हम लोगों बचा होगा, ना कि किसी प्रकार के किसी को नुक्शान होगा, तो लोगों ने हमारी बात सुनी, क्योंकि उनका विश्वास था मेरे उपर, उन्होंने अपने सयोग के साथ हमें सबने बैक्शीनेशन करा, और प्डारी में आज नमबर एक पर पू बहुत ज्यादा डेंगू भी फैला हुआ था, तो उसका बहुत ही कारण रहा कि कहीं न कहीं साफ सफाई को लेके, तो अभी अपने ग्राम पंचार में कैसी विवस्ता है चलने साफ सफाई को, साफ सफाई के लिगे मैडम देखिया हमारे यहां जो कर्मचारी लगे हूँ, कि हमने चल्चारा करते कि रखाद सफाई कारते हैं कन्यों मैगे अब विवस्ता हैं यह रोगेशित हैं ह।